नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आज रात साढ़े बारह बजे से
बहुत ही अद्भुत चमत्कार दिखने को मिलेंगे और बहुत ही ऐसे रुके हुए कार्य हैं उनमें गति आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय आपके ग्रहों में कुछ ऐसी शुभ स्थिति बन रही है जिसका सीधा असर आपके जीवन काल पर पड़ने वाले हैं। और दोस्तों, कुछ ऐसी घटनाएं होने वाले हैं, कुछ ऐसे चमत्कार होंगे जिससे आपकी जीवन ही बदल जाएगी और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में और पारिवारिक के जीवन में कुछ ऐसे बदलाव होने लगेंगे, कुछ ऐसे चमत्कार होंगे जिन्हें दोस्तों आप जानकर खुश हो जाएंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ बता दें कि यह समय माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको किस क्षेत्र में इस समय आप कार्य करेंगे वहां से आपको अच्छी सफलता के साथ साथ अच्छी कामयाबी हाथ लगने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को जो भी देख रहे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। और दोस्तों, आपको किन चीज़ों से फ़ायदा होगा और किन चीज़ों से सावधान रहना होगा, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर, बिजनेस और व्यापार कैसा रहने वाला है और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपका भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से कौन से बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन से बड़े-बड़े चमत्कार होने वाले हैं। दोस्तों, आप व्यवस्थित दिनचर्या रखने से काम करने के तरीकों में सुधार हो सकता है। आप अपनी बौद्धिक क्षमता के बल पर कुछ ऐसे सकारात्मक परिणाम हासिल करेंगे जिससे संबंधियों के बीच और परिवार में मान सम्मान बढ़ेगा। अपने किसी विशेष कार्य को पूरा करने में घनिष्ठ मित्रों का सहयोग अवश्य लें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी तथा आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। सामाजिक गतिविधियों में भी उचित योगदान रहने से मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, इस समय गृह स्थिति आपकी महत्वपूर्ण योजनाओं को क्रियान्वित करने की ऊर्जा प्रदान कर रही है। दोस्तों, अपनी क्षमताओं और ऊर्जा का भरपूर उपयोग करें। कोई पारिवारिक मामला हल हो सकता है। बच्चों की तरफ से भी कोई सुखद समाचार मिलेगा। पारिवारिक समस्या हल होने से घर का माहौल भी सुखद और पॉजिटिव हो जाएगा। कुछ दिनों से चल रही काम की अधिकता से राहत पाने के लिए आराम और मनोरंजन में समय व्यतीत करें। घर परिवार के प्रति भी आपका योगदान बना रहेगा।
दोस्तों, संतान को कोई उपलब्धि मिलने से घर परिवार में उत्सव का माहौल रहेगा। दोस्तों तथा मनोरंजन में बेहतरीन समय व्यतीत होगा। आप अपनी योग्यता द्वारा कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे जो कि फायदेमंद भी साबित होंगे। दोस्तों, माता रानी की कृपा से घर के आंतरिक व्यवस्था में सुधार संबंधी कोई योजना बन रही है। वास्तु संबंधी नियमों का अवश्य प्रयोग करें। आपका कोई भी काम प्लानिंग से करना और सकारात्मक सोच रखना आपको नई दिशा देंगे। दोस्तों, इसमें गृहस्थी आपके पक्ष में बेहतरीन बनी हुई है, इनका उचित सम्मान करें। आप अपनी बुद्धिमत्ता द्वारा घर तथा व्यवसाय संबंधी समस्याओं को सुलझाने में समक्ष रखेंगे। विद्यार्थियों को भी शिक्षा संबंधित उचित परिणाम हासिल होंगे। दोस्तों, आप इन चीज़ों से सावधान रहें। किसी नज़दीकी संबंधों से पारिवारिक मामलों को लेकर कहासुनी हो सकती है। दूसरों की बातों में न आए, क्योंकि इसका असर परिवार की व्यवस्था पर भी पड़ेगा। इस समय किसी भी तरह की आवाजाही को भी स्थगित ही रखें। भाइयों के साथ उचित तालमेल बनाकर रखने से आपसी प्रेम बढ़ेगा। किसी भी तरह के गैर कानूनी काम से दूर ही रहें, वरना आप भी मुसीबत में फंस सकते हैं। इसका नकारात्मक प्रभाव आपकी कार्य क्षमता पर भी पड़ेगा। दूसरों की बातों में न आकर अपने मन के आवाज़ को प्राथमिकता दें। आपकी आधारात्मा आपको उचित रास्ते में बढ़ने की प्रेरणा देगी। लापरवाही की वजह से कोई कार्य गलत हो सकता है, जिसका नकारात्मक असर आपके ऊपर भी पड़ेगा। दोस्तों, ध्यान रखें कि आपके किसी शक और वहम की वजह से किसी संबंधी के साथ कहासुनी स्थिति बन सकती है। बेहतर होगा कि दूसरों के मामले में खुद को अलग ही रखें, अन्यथा इसका नकारात्मक असर आपके पारिवारिक जीवन पर भी पड़ सकता है। और वित्तीय मामलों को लेकर किसी नज़दीकी व्यक्ति से बहस की स्थिति बनने की आशंका है। छोटी-छोटी बातों की वजह से दुखी होना ठीक नहीं है। दोस्तों, आपके व्यवसाय के क्षेत्र में आप बहुत अधिक मेहनत और प्रयास करेंगे और जिसके उचित परिणाम भी मिलेंगे। इसके साथ कार्य प्रणाली में भी कुछ बदलाव भी लाने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोगों को फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में बहुत सावधानी रखने की जरूरत है। दोस्तों, आपके व्यवसाय क्षेत्र में आप बहुत अधिक मेहनत और प्रयास करेंगे और जिसके उचित परिणाम भी मिलेंगे। इसके साथ कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव भी लाने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोग फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में बहुत सावधानी रखें। दोस्तों, अपने व्यवसाय संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करने में ध्यान दें। दोस्तों, अपने व्यवसायिक संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करने में ध्यान दें, क्योंकि उनके द्वारा उचित का ऑर्डर मिलने का भी संभावना बन रही है। हालाँकि व्यावसायिक गतिविधियां आज कुछ धीमी भी रहेगी। दोस्तों, अपने व्यावसायिक संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करने में ध्यान दें, क्योंकि उनके द्वारा उचित का ऑर्डर मिलने की संभावना बन रही है। वर्तमान बिजनेस पर ध्यान दें। नए काम की योजना क्रियान्वित हो सकती है, लेकिन ज़्यादा फायदे की उम्मीद न रखें। आने वाले दिनों में इसके अच्छे नतीजे मिलेंगे। कर्मचारियों की गतिविधियों पर नजर रखना जरूरी है।
अधिकतर कार्य फोन और इंटरनेट के माध्यम से ही संपन्न होते जाएंगे। व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी। इस समय रियल एस्टेट से जुड़े हुए काम में बेहतरीन सफलता मिलने की संभावना है। ऑफिस में उच्च अधिकारियों के साथ उचित तालमेल बनाकर रखें। दोस्तों, आप पारिवारिक व्यवसाय कर रहे हैं तो आपके प्रयासों से बेहतरीन परिणाम मिलने वाले हैं। इस समय व्यक्तिगत कार्यों को स्थगित रखकर अपने कार्य में ही ध्यान दें। कोई भी मुश्किल आने पर जीवन साथी का पारिवारिक नजरिया आपका सहयोग करेगा। नौकरी पेशा लोगों के स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं। दोस्तों, किसी भी कार्य में ज़्यादा सोच विचार करने से परिस्थितियां हाथ से निकल भी सकता है। दोस्तों, व्यावसायिक कार्यों में जीवन साथी के निर्णय को प्राथमिकता दें, क्योंकि दोस्तों जीवन साथी एक लक्ष्मी के रूप में होती है। दोस्तों, कहते हैं कोई भी तरक्की करने का एक औरत का हाथ होती है। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो आज किसी बहुत ही पुराने मित्र से मुलाकात होगी तथा सुखनामा यादों का दौरा बना रहेगा। जीवन साथी को भी अपने प्रेम का इजहार करते रहेंगे। दाम्पत्य जीवन और प्रेम संबंधों दोनों में अनुकूलता बनाए रखने के लिए इन्हें कुछ समय देना जरूरी है। इससे आपसी प्रेम बढ़ेगा। दोस्तों, पति पत्नी एक दूसरे के भावनाओं को सम्मान करें, प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बनाए रखें, अपने व्यक्तिगत समस्याओं को पारिवारिक लोगों पर हावी न होने दें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो अत्यधिक थकान की वजह से नसों में खिंचाव और दर्द महसूस होगा। योगा और व्यायाम पर अधिक ध्यान दें। आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। किसी किसी समय नकारात्मक विचार उत्पन्न होने से तनाव और थकान महसूस होंगे। अपनी हावी को भी निखारने में समय लगाएं। अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाए रखने में किसी भी प्रकार की लापरवाही न करें। वर्तमान वातावरण से अपना बचाव रखना जरूरी है। अपने दिनचर्या और खान पान के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें। थोड़ी सी सावधानी आपको स्वस्थ और ऊर्जावान रखेगी। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, गुरुवार के दिन भगवान विष्णु का पाठ करें और पीले रंग की वस्त्र धारण करके केले के पेड़ की करें पूजा। पीले रंग की चीज़ों करें दान। जानवरों को आज भोजन दें, आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। दोस्तों, आप बात कर रहे थे आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, भगवान लक्ष्मी माँ का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।